नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Sahitya Jyoti में। आज की इस वीडियो में हम लोग इस्मत चुगताई जी द्वारा रचित कामचोर कहानी के प्रश्न उत्तर को देखेंगे और यह कहानी एक बहुत ही सुंदर और हास्यप्रद कहानी है जिसमें बच्चों के मनोविज्ञान और उनके काम करने के ढंग को दर्शाया गया है। तो चलिए इस पाठ के प्रश्न उत्तर को हम देखते हैं। सर्वप्रथम इस पाठ में आए वस्तुनिष्ठ प्रश्न को देखते हैं। तो देखिए, निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो इसमें हमें क्या करना है, सही विकल्प को चुनना है। पहले क नंबर प्रश्न को देखते हैं कि वाद विवाद के बाद तय हुआ कि, ठीक है, यदि आप इस कहानी को पढ़ेंगे तो इस कहानी में पहली जो तीन लाइन है, ठीक है, देखिए मैं अपने साथ पुस्तक रखी हुई हूँ ताकि मैं आप लोग को लाइन बाय लाइन बता सकूँ, आपको समझने में आसानी हो कि बड़ी देर के बाद वाद विवाद से यह तय हुआ कि, और इसके बाद हमारे चार विकल्प हैं। तो क्या विकल्प का देखिए उत्तर है पहला, अगर हम उत्तर नहीं पहले विकल्प को पढ़ लेते हैं फिर उत्तर को देखेंगे। तो विकल्प क्या है कि नौकरों को आराम करने दिया जाए, दूसरा नौकरों को निकाल दिया जाए, तीसरा नौकरों को बहाल किया जाए, बहाल किया जाए यानी रख लिया जाए, और चौथा नौकरों का वेतन रोक दिया जाए। तो यदि आप इस कहानी की पहली लाइन पढ़ेंगे तो उस पहली लाइन में ही लिखी है कि बड़ी देर के बाद विवाद के बाद यह तय हुआ कि सचमुच नौकरों को निकाल दिया जाए। ठीक है, तो यहाँ पर पहला उत्तर क्या है, यहाँ पर जो दूसरा विकल्प है कि नौकरों को निकाल दिया जाए वह सही है। ठीक है, दूसरा विकल्प नौकरों को निकाल दिया जाए, बहुत देर के बाद विवाद के तय हुआ कि सचमुच नौकरों को निकाल दिया जाए, ये वाला होगा। दूसरा प्रश्न देखिए, छह नंबर प्रश्न, तूफान गुजरने के बाद पता चला कि, इसमें चार विकल्प हैं, देखिए कौन कौन से। पहला, प्याला टूट गए, दूसरा प्याले भरे हुए हैं, तीसरा प्याले खाली हैं और चौथा प्याले गायब हैं। तो तूफान गुजरने के बाद हम ये देखते हैं कि प्याले जो हैं वो खाली हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो तीसरा विकल्प है वो सही होगा। इसके बाद आइए आगे के प्रश्न को देखते हैं। ग नंबर प्रश्न, ग नंबर हमारा प्रश्न क्या है कि भैंस के पिछले दो पैर कहाँ बांधे गए। बच्चों को कार्य दिया गया था कुछ कुछ, उन कुछ कार्यों में यह भी एक कार्य था कि बांधना था भैंस को, तो उन्होंने भैंस के पिछले दो पैरों को कहाँ बांध दिया था वो बताना है। इसके चार विकल्प हैं, पहला खूंटे से, दूसरा पेड़ के तने से, तीसरा बिजली के खंभे से और चौथा चाचा जी के चार पायों से, चार पाई के पायों से। तो यहाँ पर ये जो चौथा वाला उत्तर है वो सही है कि भैंस के पिछले दो पैरों को चाचा जी के चार पाई के पायों से बांध दिया गया था। इसके बाद आइए हम लघुत्तरीय प्रश्न को देखते हैं। तो इसमें पहला प्रश्न देखिए, किन्हें कामचोर कहा गया है? तो जब हम पहली और दूसरी और तीसरी लाइन को पढ़ते हैं कहानी में, उसमें क्या लिखा हुआ है कि आखिर ये मोटे किस काम के हैं? तो ये जो है वो घर के नौकरों के लिए कहा गया है। यहाँ पर आ, मतलब घर के नौकरों को ही कामचोर यानी कि आलसी, कामचोर का मतलब होता है आलसी, ठीक है। इन्हें कामचोर कहा गया है, घर के नौकरों को कामचोर यानी कि आलसी कहा गया। और इसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न जो है कि बच्चों को क्या धमकी मिली? तो बच्चों को यह धमकी मिली कि यदि वे काम नहीं करते तो उन्हें रात का खाना नहीं मिलेगा। यहाँ पर जब ये निर्णय लिया जाता है कि नौकरों को हटाया जाए और बच्चों से ही उनके काम स्वयं करवाया जाए, तो यह भी एक प्रश्न उठता है कि क्या बच्चे काम करेंगे? तो उन पे कहा, उन्हें धमकी दी जाती है कि यदि बच्चे काम नहीं करेंगे तो उन्हें रात का भोजन नहीं दिया जाएगा, रात का खाना नहीं दिया जाएगा, ताकि बच्चे अपने कार्य को, दिए गए कार्यों को कर लें। इसके बाद तीसरा प्रश्न देखिए कि शाही फरमान जारी होने का, शाही फरमान जारी होने का क्या अर्थ है? उत्तर देखिए, शाही फरमान जारी होने का अर्थ है ऐसा आदेश। फरमान का मतलब ही होता है आदेश। तो कहा जा रहा है कि शाही फरमान का जारी होने का अर्थ है ऐसा आदेश जिसका पालन करना जरूरी है। जो भी आपको आदेश दिया जाएगा उसका पालन करना जरूरी है और ऐसे फरमान की यानी ऐसे आदेश की आप अनदेखी नहीं कर सकते हैं, आपको आदेश मानने ही होंगे। चौथा नंबर प्रश्न देखिए, ये एक पंक्ति है। पंक्ति क्या है कि फौज मैदान में हथियार फेंक कर पीठ दिखा गई। इस पंक्ति में पीठ दिखाने का क्या अर्थ है? यहाँ पर ये जो फौज शब्द है ये सेना में लड़ाई करने वाले फौजियों के बारे में नहीं कहा गया है। यहाँ पर फौज जो है वो बच्चों को कहा गया है और उसी से संदर्भित, उसी से संबंधित ये पंक्ति है और इसमें पीठ दिखाने का क्या अर्थ है वो आपको बताना है। तो देखिए, पीठ दिखाने का अर्थ है अपनी हार मान लेना। यहाँ घर के बच्चों के हार के विषय में कहा गया है। बच्चे जो हैं जल पर, जल पर यानी कि नल पर, यहाँ पर नल होगा, नल पर पानी लेने के लिए इकट्ठा हुए थे, पानी तो लिए नहीं, पानी लेने के लिए घमासान कर रहे थे और जैसे ही घर के बड़े लोग वहां पहुंचे सबके सब चल दिए, सबके सब भाग गए। इसीलिए यहाँ पर कहा गया है फौज मैदान में हथियार फेंक कर पीठ दिखा गई। जैसे ही बड़े लोग आए सारे बच्चे जो हैं वो भाग गए।
के बाद पांचवा प्रश्न, नानी अम्मा के सफेद दूध जैसी चादर पर कैसी छाप पड़ी? यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह होगा। उत्तर देखिए, नानी अम्मा के सफेद चादर पर कत्थे चूने में लुथड़े, लुथड़े यानी लगे हुए पंजे लेकर एक मुर्गी के उस पर कूदने से छाप पड़ी। यानी दादी अम्मा के जो चादर थे उस पर कैसे छाप पड़ा, एक मुर्गी जो है वो कत्थे, उसका जो पंजा था वो कत्थे चूनों से लगा हुआ था और वह वही पंजा लेकर जो है वो उन चादरों पर कूद पड़ी, जिससे उसके पैरों के छाप पड़ गए। अब बोधमूलक प्रश्न देखिए, आखिर में मोटे किस काम के हैं, किनके बारे में कहा गया है और क्यों? तो पहली जब हम तीन लाइन पढ़ते हैं जिसमें ये कहा गया है कि बड़ी देर के बाद विवाद के बाद यह तय हुआ कि सचमुच नौकरों को निकाल दिया जाए, आखिर ये मोटे किस काम के हैं, हिलकर पानी नहीं पीते। तो यहाँ पर मोटे जो है यह उनकी घर के नौकरों के बारे में कही गई है, क्योंकि वे कामचोर हैं और वे अपना काम खुद करने की आदत, उन्हें अपना काम खुद करने की आदत होनी चाहिए, इसीलिए जो है उनके बारे में ये बात कही गई है। आइए दूसरे प्रश्न को देखते हैं। अम्मा आगरा जाने के लिए सामान क्यों बांधने लगी? देखिए उत्तर, अब्बा ने घर के बच्चों को काम करने के लिए कह दिया। बच्चे काम करने के साथ साथ उत्पात, उत्पात यानी शैतानी, शैतानी करने लगे, शैतानी मचाने लगे। तो घर में क्या हो गया, तूफान उठ खड़ा हुआ। घर की इस अव्यवस्था, माने घर में ये जो गड़बड़ चल गया था, इसको देखकर अम्मा जो है बहुत <laughs> अजीब सी उनकी मनस्थिति हो गई थी और इसीलिए उन्होंने आगरा जाने के लिए सामान बांधने लगी कि अब वो बहुत परेशान हो चुकी हैं इन बच्चों से और अब आगरा चली जाएंगी। आइए अब हम आगे के प्रश्नों को देखते हैं। बच्चों ने घर की क्या दुर्दशा की? तो देखिए, बच्चों ने सर्वप्रथम सफाई के लिए झाड़ू के सीके अलग कर दिया। झाड़ू सफाई के लिए जब झाड़ू लगाने गए तो सीके जो है वो अलग कर दिए। पानी छिड़क कर धूल को, इतना पानी छिड़के कि पानी छिड़क कर धूल को ही कीचड़ बना दिया। नल पर आपस में मारपीट, नल पर पानी लेने गए तो वहां भी आपस में मारपीट करने लगे। मुर्गियों को हाँकने गए तो ऐसा मुर्गियों को हाँके कि वे दौड़ दौड़ कर मुर्गियां उत्पात मचाने लगी। इस प्रकार बच्चों ने अनेकों ऐसे काम किए जिससे क्या हो गया, घर की उन्होंने दुर्दशा कर डाली। आगे का प्रश्न, कामचोर कहानी का उद्देश्य। इस्मत चुगताई जी ने ये जो कहानी लिखी है कामचोर, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, उद्देश्य हमें बताना था। देखिए, कामचोर कहानी में लेखिका ने स्पष्ट किया है कि बच्चों के उत्पाती होने की वजह है बच्चों की उचित शिक्षा दीक्षा और दिशा निर्देश का अभाव। आपको बच्चों को सही क्या करना होगा, शिक्षा दीक्षा देनी होगी और उन्हें उचित निर्देश देना होगा। अतः घर के अभिभावक यानी माता पिता को बच्चों के मनोविज्ञान को समझकर उचित दिशा निर्देश देना चाहिए, उचित बात उन्हें बतानी चाहिए। घर के माता पिता को देखना चाहिए कि कौन सा बच्चा किस काम में दक्ष है और उसकी किस काम को अच्छे से कर सकता है, इसके हिसाब से उसको काम देना चाहिए, ताकि जो है अव्यवस्था ना बने और बच्चे सही चीज़ों को सही ढंग से समझ पाएँ और अपने काम को कर पाएँ। पांचवा नंबर प्रश्न, आप चाहे कुछ भी हो जाए हिल कर पानी नहीं पिएंगे। आप चा, अब चाहे कुछ भी हो जाए हिलकर पानी भी नहीं पिएंगे। बच्चों के इस निर्णय से आप सहमत हैं या असहमत, अपना विचार प्रकट कीजिए। ये बिल्कुल अंतिम पंक्ति की तरफ का पंक्ति है और इस पंक्ति में आपको विचार बताना है। तो देखिए, बच्चे ये जो निर्णय लेते हैं कि वे अपना काम नहीं करेंगे, इससे तो सहमत होने का प्रश्न ही नहीं उठता, क्योंकि बच्चों को सदा बड़ों की बड़ों की माता पिता की आज्ञा तथा दिशा निर्देश का पालन करना चाहिए। उन्हें बिल्कुल आलसी और काहली, काहली का मतलब वही है जो अपने काम को नहीं करता है, नहीं होना चाहिए। इसलिए ये बात कि अब चाहे कुछ भी हो जाए हिलकर पानी भी नहीं पिएंगे, बच्चों का ये जो निर्णय है वो गलत है, इससे सहमत नहीं हुआ जा सकता है। बच्चों को अपने बड़ों की, अपने माता पिता, गुरुजनों की आज्ञा का पालन करना चाहिए। उनके द्वारा जो भी निर्देश दिए जाएं उसको पूरा करने का प्रयास करना चाहिए, आलसी नहीं बनना चाहिए। तो इस बात को बताने के लिए ये कहानी लिखी गई है। आइए अब हम दिशा निर्देश के अनुसार उत्तर दें। तो देखिए, एक सेकेंड रुकिएगा, ठीक है, आइए अब देखते हैं हम लोग। देखिए, दिशा निर्देश के अनुसार उत्तर दिया गया कि एक, ये पहली पंक्ति है, ए है खुदा के लिए नहीं, घर में बाढ़ आ जाएगी। यह कथन किसका है और कब कहा गया है? ये पंक्ति इस पाठ से ली गई है, कामचोर नामक पाठ से ली गई है। ए है खुदा के लिए नहीं, घर में बाढ़ आ जाएंगी। तो आपको बताना है कि ये कथन किसका है और कब कहा गया। तो उत्तर देखिए, यह अम्मा का कथन है। यह कथन उस समय कहा गया है जब अब्बा ने बच्चों को काम करने के लिए कहा। ठीक है, जब अब्बा जो है वो बच्चों को काम करने के लिए कहते हैं तो माता तो जानती है कि बच्चे जो हैं वो काम नहीं कर सकते हैं, अम्मा जानती है इस बात को, इसीलिए वो कहती है कि बच्चों को काम करने के लिए मत कहिए, घर में बाढ़ आ जाएगी। ठीक है, यहाँ पर एक खड़ी पाई दे दीजिएगा आप। कहा। दूसरा प्रश्न देखते हैं, वक्ता का ऐसा कहने का कारण स्पष्ट कीजिए। यहाँ पर देखिए एक शब्द है वक्ता। वक्ता का मतलब क्या होता है?
वक्ता, वक्ता का मतलब होता है जो बात को कह रहा है, जो इस वाक्य को कह रहा है, और श्रोता का मतलब होता है सुनने वाला। दो शब्द है, ध्यान दीजिएगा, एक है वक्ता, दूसरा है श्रोता। वक्ता का मतलब होता है जो बोल रहा है, जैसे अभी मैं बोल रही हूँ तो मैं वक्ता हूँ, आप सुन रहे हैं, आप क्या हैं, श्रोता हैं। तो यहाँ पर वक्ता जिसने इस पंक्ति को कहा है, तो देखिए वक्ता के ऐसा कहने का कारण क्या स्पष्ट किया, यानी ये जो उसने कहा है कि एक खुदा के लिए नहीं बाढ़ आ जाएगा, ये बात क्यों कहा गया है। देखिए वक्ता इसलिए कहता है कि यदि सभी बच्चे मिलकर फर्श की धुलाई और पेड़ों की सिंचाई करेंगे तो घर में बाढ़ आ जाएगी, अतः सब जगह व्यवस्था बनी रहे और ठीक से रहे, नहीं तो क्या होगा, घर में व्यवस्था में व्यवस्था के पानी ही हो जाएगा, व्यवस्था जो है वही पानी पानी हो जाएगा, यानी सब खराब हो जाएगा। दूसरी पंक्ति देखिए, यह जो प्रश्न अभी तक हम लोगों ने किया वो पहली पंक्ति से था, अब ये दूसरी पंक्ति आपको दी गई है, ख नंबर, हम लोगों को तुरंत आंगन में निकाला गया, ये पंक्ति है और इस पंक्ति का पहला प्रश्न देखिए, इस पंक्ति के लेखक और पाठ का नाम लिखिए। तो इस पंक्ति की लेखिका इस्मत चुगताई जी हैं और इस पाठ का नाम कामचोर है। सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में लिखेंगे, जब भी पाठ का नाम लिखेंगे सिंगल इन्वर्टेड कॉमा के भीतर लिखेंगे। दूसरा प्रश्न देखिए, बच्चों को आंगन में क्यों निकाला गया? उत्तर देखिए, बच्चे जो हैं वो फर्श पर बिछी दरी को झाड़ने पीटने लगे, सारा घर जो है वो धूल से भर गया, खांसते खांसते सब बेदम हो गए, इस कारण बच्चों को आंगन से निकाल दिया गया। तो बच्चे जो हैं वो दरी को झाड़ने फटकने लगे और इससे पूरा घर धूल से भर गया और धूल के कारण लोगों को खांसी आने लगी, सब परेशान हो गए, इसलिए बच्चों को आंगन में निकाला गया। ग नंबर देखिए, ग नंबर की पंक्ति, या तो बच्चा राज कायम कर लो या मुझे ही रख लो, यह कथन किसका है? यह कथन जो है वो अम्मा का है। अम्मा जो है वो बच्चों की हरकतें देखकर बहुत परेशान है और परेशान होने के कारण ये बात कह रही है कि या तो ये बच्चों का जो काम है वो बच्चों का ही राज रहने दीजिए या फिर आप मुझे ही दे दीजिए, मैं ठीक से कर लूँगी ये चीज़। अब देखिए दूसरा प्रश्न, वक्ता के ऐसा कहने का क्या परिणाम हुआ? परिणाम यानी रिजल्ट, क्या रिजल्ट हुआ? देखिए वक्ता के ऐसा कहने का परिणाम यह हुआ कि अब्बा ने सभी बच्चों को कतार, ठीक है यहाँ पे ये नीचे आ गया है, ये होगा कतार में खड़ा कर उन्हें सख्त आदेश दिया, सख्त यानी कड़ा, कड़ा आदेश दिया है कि यदि किसी बच्चे ने घर की किसी चीज को हाथ लगाया तो बस रात का खाना बंद हो जाएगा। माँ जो इतनी परेशान हो गई है, परेशान होने के बाद वो अब्बा से शिकायत करती है तो अब्बा साफ-साफ सभी बच्चों को ये सख्त आदेश देते हैं कि कोई भी बच्चा घर की किसी भी चीज़ को हाथ नहीं लगाएगा, नहीं तो उनका खाना बंद कर दिया जाएगा। ठीक है, ये आपका हो गया।
लघुत्तरीय, वस्तुनिष्ठ लघुत्तरीय और बोधमूलक। अब हम लोग इस पाठ से संबंधित जो है वो भाषा बोध करेंगे। तो भाषा बोध में देखिए पहला जो है वो है उपसर्ग आ, में हमें मूल शब्द को पृथक करना है। आपको मैंने इससे पहली वाली वीडियो में भी बताया था, फिर से एक बार बता रही हूँ उपसर्ग किन्हें कहते हैं। उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो शब्दों के आगे लगकर नया अर्थ देते हैं। जैसे कि अगर हम एक मूल शब्द ले ले मान, ठीक है, मान लीजिए अगर आप एक शब्द ले लें, ये मैं उदाहरण के लिए बता रही हूँ, थोड़ा सा बस समझाने के लिए आपको। मान, और मान का मतलब सम्मान भी होता है। अगर हम इसमें एक उपसर्ग लगा दे अपमान, तो आप समझ सकते हैं किसी का इंसल्ट करना, किसी की निंदा आप कह सकते हैं, ठीक है, मान करना। अब इसी में मान लीजिए मान शब्द है, इसी में अगर हम अभी उपसर्ग लगा दें तो अभिमान। तो इस तरह अलग अलग मूल शब्दों में अलग अलग उपसर्ग लगते हैं। उपसर्ग हमेशा आगे वाले शब्दों को कहा जाता है। अब जो हम अभ्यास करने जा रहे हैं इसके अंदर भी हमें क्या करना है, मूल शब्द से उपसर्ग को अलग करना है। उपसर्ग हमेशा आगे लगते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर पहले एक हेडिंग दे देंगे उपसर्ग और फिर मूल शब्द। आइए देखते हैं, इसमें हमारा पहला है, पहला शब्द जो है वो है बेदम। बेदम में बे जो है वो उपसर्ग है और दम मूल शब्द। इसी तरह बे नकेल, बेनकेल, बेनकेल में बेनकेल का मतलब क्या होता है, इसके ऊपर किसी भी प्रकार का नियंत्रण ना हो। इसमें भी बे जो है वो उपसर्ग है और नकेल जो है वो हमारा मूल शब्द। इसी तरीके से लापरवाह में ला उपसर्ग, क्योंकि हमेशा उपसर्ग आगे ही लगता है, तो ला उपसर्ग और परवाह पीछे। बेधुली, बेधुली में बे उपसर्ग आप आगे भी देख चुके हैं, और धुली जो है वो हमारा मूल, ये हमारा उपसर्ग हो गया। आइए दूसरे प्रश्न को देखते हैं। दूसरा है हमारा प्रत्यय। अब देखिए उपसर्ग के साथ एक और आता है प्रत्यय। प्रत्यय क्या होता है, पीछे लगता है। जैसे उपसर्ग आगे लगता है, प्रत्यय पीछे लगता है। तो देखिए इसमें भी आप क्या कर सकते हैं, मूल शब्द लिख सकते हैं और पीछे प्रत्यय। तो पहला हमारा जो शब्द है सुराहियाँ। सुराहियाँ में क्या हमारा मूल शब्द है, सुराहियाँ में हमारा जो मूल शब्द है वो है सुराही, बड़ी की मात्रा हो जाएगी सुराही। और इसमें हमारा जो उपसर्ग, माफ कीजिएगा प्रत्यय, प्रत्यय हमेशा पीछे लगता है, तो क्या होगा, हिया प्रत्यय, सुराहियाँ। इसी तरीके से खटकना, झटकना में पता नहीं ये शब्द है या नहीं है।
और इसके बाद शायद नहीं है। और इसके बाद ये जो हमारा तीसरा शब्द है वो है बाल्टियाँ। एक बार मैं पुस्तक से देख लेती हूँ, फिर मैं आपको अच्छे से बताती हूँ वो है या नहीं है। इसके बाद आपका जो शब्द है वो है बाल्टियाँ। बाल्टियाँ में बाल की और आपका ई उपसर्ग, बाल्टियाँ। इसी तरीके से दमदार, दमदार में दम उपसर्ग, दम मूल शब्द और प्रत्यय दार, दमदार। फड़फड़ाती, फड़फड़ाती में फड़ फड़, फड़फड़ और ये आपका हो गया ती। लुढ़काती, लुढ़कती का, लुढ़काती का लुढ़क, यहाँ पर लुढ़कती शब्द है। एक सेकंड आप रुकिए, मैं एक बार पुस्तक में देख लूँ, फिर आपको ठीक से मैं बताती हूँ कि कौन सा शब्द जो है है। आप एक मिनट रुकिए, फिर मैं आपको बताती हूँ कि कौन सा है। ठीक, तो इसके अंदर शब्द है आपका लुढ़काती। यहाँ पर फड़फड़ाती है ना, तो फड़फड़ाती में आप देखिए यहाँ पर झटकना शब्द भी है, तो झटक और हाँ। इसी तरीके से फड़फड़ाती में फड़फड़, यहाँ पर आपका हो जाएगा आती। इसी तरीके से लुढ़ आती, ये आपका हो गया प्रत्यय। और इसके बाद यदि हम अगर पर्यायवाची शब्द की बात करें तो पर्यायवाची में आप देख सकते हैं जो है वो कुछ पर्यायवाची शब्द है। पर्यायवाची शब्द में पहला है मशहूर। मशहूर का होगा आपका प्रसिद्ध, ख्याति, यश आप कह सकते हैं, का यश बहुत बढ़ गया है, ठीक है, मशहूर हो गया है, आप इस तरह कह सकते हैं। इसके बाद का शब्द है पलंग। पलंग में पर्यायवाची शब्द क्या है? सेज, सैया, बिस्तर, बिछौना, आप बहुत सारे शब्द बोल सकते हैं। इसी तरह गंध का, गंध का आप लिख सकते हैं महक, महक, वास, वास, खुशबू। तीर में आप लिख सकते हैं, तीर का आप लिख सकते हैं बाण, इसके अलावा आप लिख सकते हैं सर, शर, ठीक है। और इसी तरीके से शायक, शायक। मातम का क्या पर्यायवाची शब्द हो सकता है? शोक, दुख, विषाद, विपत्ति, विपत्ति यानी परेशानी। आप यहाँ पे दुख लिख लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा, दुख। इसी तरीके से पानी का तो बहुत सारा शब्द है, आप ही जानते हैं, जल, नीर, तोय, एक सेकेंड, नीर, ऐसे, नीर, तोय, ये आपका <coughs> माफ कीजिएगा, क्या के बाद के शब्द तो आपको स्वयं भी आने चाहिए, इसमें कुछ है नहीं। इसके अंदर है आपका वाक्य प्रयोग, कुछ शब्द दिए गए हैं उससे आपको वाक्य प्रयोग करना है, आप स्वयं भी कर सकते हैं। यह कोई आवश्यक नहीं कि आप इस वीडियो में जो वाक्य बताया गया है वही करें, आप अपने अनुसार भी कह सकते हैं। तो इसमें हम वाक्य प्रयोग क्या कर सकते हैं, बच्चों में घमासान युद्ध हुआ। आंगन का क्या लिख सकते हैं, आंगन, बच्चे आंगन में, आंगन में खेल रहे हैं। तनख्वाह, मुझे आज पहली तनख्वाह मिली। सेना, हमारी सेना, हमारी सेना हर प्रकार से बलवान है। तरीके से व्याकुल शब्द का, मेरा मन व्या-, व्याकुल हो उठा। ये हम लोगों ने वाक्य प्रयोग कर लिया है। ये कोई आवश्यक नहीं है, मैं बार-बार कह रही हूँ कि आप यही वाक्य प्रयोग करें। आपको और भी इससे अच्छे या अपने तरीके से कोई वाक्य प्रयोग करना आता है तो आप जरूर लिख सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा कि आप सही लिखिएगा। और इसके बाद आखिरी का जो है वो है विलोम शब्द, आप स्वयं भी कर सकते हैं, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ, असली का नकली। आप कुछ कमेंट करके भी बताइए। इसके बाद शांति का अशांति, खाली का हरी, भला का बुरा, मोटा का पतला और वाद का पति। तो बच्चों इस पार्ट में ये हमारा जो विलोम शब्द है वो कंप्लीट हो गया, पूरा हो गया। एक चीज़ मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि अभी जिस वक्त ये मेरा वीडियो आ रहा है, ये संभवतः कल या परसों आएगा, यानी कि चौदह या पंद्रह पंद्रह अक्टूबर को, पंद्रह अक्टूबर 2022 को ये वीडियो रिलीज़ होगी। तो इस वक्त जो बच्चे कक्षा सातवीं में हैं वो इस बात का ध्यान रखें कि स्कूल खुलने के बाद तुरंत कुछ दिनों के भीतर ही फाइनल परीक्षा होगी, आपकी वार्षिक परीक्षा होगी। मान लीजिए आपकी वार्षिक परीक्षा कब से शुरू हो जाएगी, नवंबर के आखिर तक शुरू हो जाएगी सभी विद्यालयों में। इसलिए आप ध्यान से मन लगा के पढ़ाई शुरू कर दें। बीच में बहुत सारी छुट्टियां भी पड़ने वाली हैं, पूजा की छुट्टियां, दिवाली की छुट्टियां, तो उनमें पढ़ाई वैसे ही कम होंगी। तो आपको ये मैं सूचना ही दे रही हूँ कि आप जो है वो पढ़ना शुरू कर दें, क्योंकि सामने फाइनल परीक्षा है। और इसके साथ एक बात मैं यह और भी कहना चाहती हूँ कि अगर ये वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी हो और इससे आपको आपकी पढ़ाई में कोई मदद मिली हो तो आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना और अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। याद रखिए, शिक्षा एक ऐसा धन है, विद्या एक ऐसा धन है जो बांटने से बढ़ता जाता है। इसी के साथ धन्यवाद।